कहते हैं हमारे देश में प्रतिभाओं की कमी नहीं है। जहां भी आप जाएं और नज़र घुमाएं तो कहीं ना कहीं एक प्रतिभाशाली इंसान आपको मिल जाएगा। ऐसे ही एक हुनरमंद इंसान के पास अभी हम मौजूद हैं जो महज कुछ ही मिनटों में एक जो तस्वीर को उकेर देते हैं। और आप इनकी अगर कहानी की बात करें तो ये एक पूर्व सैनिक भी रह चुके हैं और इन्होंने अपना जो जीवन है और वो बड़ी कठिनाइयों के साथ बिताया। कहीं ना कहीं वो कठिनाइयाँ आज इनकी जो जो ये तस्वीरें हैं उनमें भी देखने को मिलती है। तो भैया क्या नाम है आपका?
मेरा नाम गणेश बहादुर।
जी, तो गणेश जी आप ये बताएंगे कि फौज की नौकरी क्यों छोड़नी पड़ी आपको?
फौज की नौकरी इसलिए छोड़नी पड़ी क्योंकि मैं फौज में था और मेरा वन विभाग वन विभाग वाले ने मेरा घर जला दिया।
अच्छा।
मेरा मेरा घर ऐलानी में है, वो सरकारी है बोल के।
अच्छा।
जला दिया तो मेरे को मुझे गुस्सा आया और इसलिए मैंने छोड़ दिया।
अच्छा। अच्छा, तो उसके बाद आपने क्या किया और यहाँ पे कैसे पहुँचे?
मैं उसके बाद ये इंडिया में इंडिया में दिल्ली में हूँ, रिक्शा चलाता हूँ। पहले रिक्शा चलाता था, फिर लेबर ही करने लगा।
हाँ। हम्म,
अब अब लेबर भी नहीं करता, रिक्शा भी नहीं चलाता, अब पेंटिंग करता हूँ खाली। अब इसी में गुजारा हो जाता है, इसी में गुजारा हो जाता है, खाने का गुजारा हो जाता है।
जी।
बचपन से ये करता हूँ, मतलब अब जैसे बैठे ऐसे बैठने लगा तो लोगों को पसंद आने लगा, लोग आने लगे।
अच्छा, तो अभी तक कितने लोग आ जाते हैं यहाँ पे और दिन में कितने लोग आ पाते हैं यहाँ पे?
तो संडे के दिन आ जाते हैं, आठ दस लोग आते हैं। अब और दिन ऐसे ही दो तीन आते हैं।
अच्छा,
अब बहुत अच्छा लगता है और काम करने का मन करता है। दिल से जो काम करता हूँ उसका फल मिला है मेरे को, जो मैंने मेहनत किया उसका फल मिला।
तो आपकी फैमिली में कौन-कौन है?
मेरी फैमिली में मेरे भाई बहन है, उन लोगों की शादी हो गई है। अब अब उन लोगों का अपना परिवार है, मैंने शादी नहीं किया इसलिए मैं अलग हूँ।
तो आपको क्या इतना मिल पाता है कि आप अपना जीवन यापन सही से कर पाते हैं इससे?
अभी तक तो मिला नहीं है, देखता हूँ आगे क्या होता है।
जी, तो जैसा कि आपने सुना और मैं अपने कैमरामैन से के- अ, दिखवाना चाहूँगा कि महज कुछ स- मिनटों में ही इन्होंने एक बहुत अच्छी जो यहाँ पर एक तस्वीर उकेरी है और ये हमारे सहयोगी की ही तस्वीर है। मैं अ, जल्द ही आपको उनके पास ले जाना चाहूँगा। अ, अभी आप हमारी सहयोगी हैं और आपने ये जब एक हुनर देखा, हुनर जो एक आप देखेंगे फुटपाथ पे हमारे बैठा हुआ है या हमारे पास मौजूद है, नज़र घुमाते ही और नज़र इन पे टिक जाती है।
बिल्कुल।
क्या एक अलग अनुभूति हुई जो आपको यहाँ पर महसूस हुई?
बिल्कुल, मैंने ये पेंटिंग्स देखी और क्योंकि पेंटिंग्स वैसे बेचना एक अलग बात है, लेकिन बना के और इनके ऊपर लिखा गया है शेर व शायरी। मैं आपको दिखाना चाहूँगी यहाँ पे कि नवदीप, आप देखेंगे कि हर एक पेंटिंग के साथ में एक शेर व शायरी जो है वो लिखी गई है। तो इसीलिए मैंने भी इच्छा जाहिर की कि मैं अपनी तस्वीर यहाँ पे बनवाऊँ और इसके बाद देख देखते हैं कि हमारी तस्वीर के साथ जो है ये कलाकार कौन सी शेर व शायरी बोलते हैं।
जी बिल्कुल, मैं जैसे कि यहाँ पर देख पा रहा हूँ कि हर किसी की तस्वीर पर एक कला और एक उसके साथ में एक जो उसके साथ में अगर आप कहेंगे कविता भी उकेरी गई है। जैसे भाप यहाँ पर जो एक बापू की जो महात्मा गांधी की एक तस्वीर है, उसके ऊपर बापू की धोती करके एक जो इस पे घटना या एक कहानी गढ़ी गई है, उसमें लिखा है 1925 की घटना है, महात्मा गांधी मदुरै जाने वाले थे। उनकी यात्रा का उद्देश्य हरिजन पत्रिका के लिए धन जुटाना था। मदुरै वो जॉर्ज जोसेफ के घर पर उसके लिए रुकने वाले थे, वह भी गांधी की तरह लंदन के। तो ऐसे करके यहाँ पे हर तस्वीर पे जब आप निगाह डालेंगे तो उस पर कहीं ना कहीं आपको एक कोट या आप कहें तो उस पर कविता लिखी हुई नज़र आएगी। चांदनी चौक के पास फतेहपुर की मस्जिद पे बैठे इस शख्स को आपने देखा, इसके हुनर को देखा। अगर आप भी इसके मुरीद होते हैं तो आप यहाँ पर आ सकते हैं और इसको देखकर आपकी क्या है राय हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। कैमरामैन अनिकेत के साथ नवदीप शर्मा की रिपोर्ट, दिल्ली।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।